हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. विजय परिवार में आपका स्वागत है। मेरे साथियों, आज हम बात करने आए हैं PUNJAB BSC NURSING की। पंजाब में PPMET के थ्रू बीएससी नर्सिंग की काउंसलिंग चल रही है। पंजाब में PPMET के नाम से बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम हुआ था और अब Baba Farid university of health science Faridkot के द्वारा बिहार, सॉरी, पंजाब के प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है। फर्स्ट राउंड काउंसलिंग होने के बाद सेकंड राउंड काउंसलिंग भी कंप्लीट हो चुकी है और अब बच्चों थर्ड राउंड का दौर स्टार्ट हो गया है। थर्ड राउंड काउंसलिंग का नोटिफिकेशन बच्चों बाबा फरीद यूनिवर्सिटी की साइट पर आ गया है। पहले हम शेड्यूल देख लेते हैं कि काउंसलिंग कब से कब तक चलेगी। ये देखिएगा, PPMET 2023 schedule of third round online counselling for admission in BSc nursing course at Punjab. देखिए बच्चों, यहां पर थर्ड राउंड की डेट को अगर हम देखें तो सबसे पहले बच्चों देखिए, जितने भी क्वालिफाइड स्टूडेंट है, जिन बच्चों ने इस एग्जाम को क्वालिफाई किया है, वही स्टूडेंट जो हैं मेरे दोस्तों 5 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। देखिए इन्होंने मेंशन किया है, PPMET qualified candidate will submit online preference of college category quota through university. इन्होंने कहा है कि 5 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक आप चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। फिर इन्होंने कहा है प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट, यानी आपको सीट कब अलॉट होगी। आपको सीट अलॉट होगी बच्चों 9 और 10 अक्टूबर को सीट अलॉटमेंट को प्रोसेस किया जाएगा, मतलब यूनिवर्सिटी आपको सीट अलॉट कर देगी। अब वो यूनिवर्सिटी जब सीट को अलॉट कर देगी तो वो साइट पर कब आएगा, वेबसाइट पर डिस्प्ले कब होगा रिजल्ट, तो वो होगा बच्चों 12 अक्टूबर 2023 को। ओके, इसके बाद देखिए, candidate to whom seat will be allocated will report to respective allotted college for joining, checking of document और eligibility, medical checkup and will deposit fee through online payment gateway available at university website. यानी बच्चों जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगी तो उस कॉलेज में आपको रिपोर्टिंग के लिए जाना पड़ेगा, कॉलेज ज्वाइन के लिए जाना पड़ेगा, वहां आपको अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाने हैं। और बच्चों आपको कॉलेज में जाने से पहले साइट पर पेमेंट का, फीस का ऑनलाइन ऑप्शन दिया होगा, आपको पेमेंट भी करना है। तो फीस पेड करनी है, डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं और वहां पर बच्चों आपका मेडिकल चेकअप है, डॉक्यूमेंट चेकअप है, ये सारी चीजें आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी वहां पर। तो सारी चीजें वेरीफाई होने के बाद आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। तो इस तरह से बच्चों ये आपकी रिपोर्टिंग प्रोसेस 13 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक चलेगी। यह है आपकी थर्ड राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल जो आपकी स्टार्ट हो रही है 5 अक्टूबर से और लास्ट बच्चों डेट दी इन्होंने 16 अक्टूबर की। लेकिन ध्यान रहे आपको 5, 6, 7 और 8 ये 4 दिन आप ध्यान रखना, ये 4 दिन आपके काम के है। इन 4 दिनों में आपको बच्चों क्या करना पड़ेगा, चॉइस फिलिंग करनी है। अगर आप काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे, चॉइस फिलिंग नहीं करेंगे, कॉलेज को नहीं भरेंगे, तो ऐसी परिस्थिति में बच्चों आप चांस मिस कर देंगे। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल। भले ही आपके 99 परसेंटाइल है, 95 परसेंटाइल है, 92 परसेंटाइल है या 90 परसेंटाइल है, मेरे दोस्तों आपके पास बहुत ही शानदार मौका है और आप जरूर काउंसलिंग करवाइए। क्या सर थर्ड राउंड में कोई गवर्नमेंट सीट खाली है? बच्चों देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनको सेकंड राउंड में कॉलेज गवर्नमेंट मिला, लेकिन उन्होंने किसी कारणवश वो सीट रिजाइन कर दिया, छोड़ दिया, तो वो सीट तो खाली हो ही गई ना। तो ऐसे काफी सीटें हैं बच्चों जो रिजाइन कर देने की वजह से, छोड़ देने की वजह से या बच्चे के द्वारा रिपोर्टिंग नहीं कराने की वजह से खाली है। इसलिए गवर्नमेंट की सीटें भी खाली है और प्राइवेट कॉलेज की सीटें तो वैसे भी खाली है बहुत सारी। तो इसलिए आप गवर्नमेंट कॉलेज भी चॉइस में भर सकते हैं और प्राइवेट भी भर सकते हैं। आप अपने नंबरों के अनुसार बच्चों चॉइस फिल कीजिएगा। चॉइस फिलिंग में आपको कोई अगर दिक्कत आती है तो आप हमारे से गाइड ले सकते हैं। आप मेरे दोस्तों कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके भी जानकारी ले सकते हैं। अब देखिएगा, मैं एक बार फिर आपको साइट पर ले जाना चाहूंगा और देखिए मैं आपको यहां पर बच्चों जो कॉलेज की लिस्ट है वो दिखाना चाहूंगा। और जो सेकंड राउंड हुआ था बच्चों, सेकंड राउंड का जो सिलेक्शन लिस्ट थी बच्चों वो 20 आ, जो है आपका सितंबर को साइट पे आया था और 26 सितंबर के आसपास आपकी रिपोर्टिंग चली थी बच्चों। तो अब आप अगर देखेंगे तो यहां पर बच्चों को जो कॉलेज अलॉट हुए हैं वो कितने परसेंटाइल तक गवर्नमेंट कोटे की सीटें मिली है, आप अगर बच्चों देखेंगे, ठीक है ना, तो आप एक बार देखिएगा, मैं बताऊं आपको।
ये देखिए, ये है यहाँ पे एक हजार आठ सौ और सोलह बच्चे, 1816 बच्चों को सेकंड राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ था। यहां पर देखिए लास्ट जो कैंडिडेट हैं वो फीमेल हैं और इनकी कैटेगरी भी मैं आपको बताना चाहूंगा। इनको कॉलेज मिला था Sidhu college of nursing Ludhiana और इनके 50 परसेंटाइल थे, केवल 173 नंबर 50 परसेंटाइल मार्क्स थे बच्चों, है ना, बिल्कुल। अब देखिएगा आप यहाँ पे देखिए, इन्हें दोस्तों जो है प्राइवेट कॉलेज और वो भी गवर्नमेंट कोटे वाली अलॉट हुई है, है ना, बिल्कुल। अब इसके बाद में मैं थोड़ा और ऊपर लेके चलता हूं, ठीक है। आप अगर देखेंगे बच्चों तो यहाँ पे देखिए ये 52 परसेंटाइल वाला एक कैंडिडेट है, इन्हें मेरे दोस्तों बठिंडा का प्राइवेट कॉलेज मिला है, आप देख सकते हैं। और ये student out of Punjab state से था, मतलब ये पंजाब का कैंडिडेट नहीं था, ये कैंडिडेट था जम्मू कश्मीर का, है ना। आपको पता है ना पंजाब के प्राइवेट कॉलेज पंजाब के साथ साथ जो अदर स्टेट के बच्चे हैं उनको भी मिलता है। अगर आप PPMET का फॉर्म लगाते हैं, फॉर्म भरते हैं तो आप पंजाब में पढ़ सकते हैं, भले ही आप किसी भी स्टेट से हो। लेकिन पंजाब का जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो केवल पंजाब रेजिडेंट आपका होना चाहिए, यानी पंजाब के बच्चों को ही मिलता है गवर्नमेंट कॉलेज। प्राइवेट कॉलेज तो पंजाब और पंजाब के बाहर के बच्चों को अलॉट हो ही जाता है। मैं फॉर एग्जाम्पल आपको बताऊं, जैसे कि देखिए बच्चों, ये प्राइवेट कॉलेज मिले हैं, हरियाणा का बच्चा है, यूपी का भी है, ये पंजाब के भी हैं। तो प्राइवेट कॉलेज तो बच्चों ये जम्मू कश्मीर के बच्चे हैं, है ना, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। तो पंजाब के साथ साथ और भी दूसरे राज्यों के बच्चों को भी, जैसे ये हरियाणा है, जम्मू कश्मीर है, है ना, तो इस तरह से ये कॉलेज जो है बच्चों अलॉट हुए हैं, है ना। कुछ बिहार के बच्चे भी दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे, ओके, बिल्कुल। तो आप अगर यहाँ परसेंटाइल देखेंगे ना तो प्राइवेट कॉलेज तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देखो भाई, यहाँ अगर मैं प्राइवेट कॉलेज की बात करूं ना बच्चों, तो यहां तक देखो 95 परसेंटाइल तक, 94, 93 तक तो कुछ बच्चों को मिले हैं भाई। इधर देखिए आप, मैं गवर्नमेंट कॉलेज ही दिखा दूं आपको, एक मिनट में गवर्नमेंट कॉलेज इस लिस्ट में पहले आपको दिखा दूं। देखिए बच्चों, यहाँ 97 परसेंटाइल पर गवर्नमेंट मिला हुआ है, ठीक है ना। आप एक बार देखना बच्चों, यह है एक बच्चे का 97 परसेंटाइल, इनको अमृतसर का गवर्नमेंट कॉलेज मिला है भाई, ठीक है ना, ये आप देख सकते हैं। इसी तरह से एक और मैं कॉलेज आपको दिखाना चाहूंगा, यह है आपका लुधियाना का गवर्नमेंट कॉलेज। इसी तरह से बच्चों यह है आपका यहाँ पर और भी मैं एक दो कॉलेज आपको दिखाना चाहूँगा। लुधियाना का कॉलेज मिला है, फरीदकोट का मिला हुआ है बच्चों, इसी तरह से अमृतसर का मिला है। ये सब 96, 97, 98, 99 पर मिले हैं, है ना, बिल्कुल। तो 97 तक तो लास्ट में मिला हुआ दिख ही रहा है, ठीक है ना, बिल्कुल। अब देखिएगा कुछ कैटेगरी ऐसी है जहां पर कॉलेज जो दोस्तों 95 पर भी अलॉट हुए हैं, 94 पर भी अलॉट हुए हैं, है ना। कुछ दिव्यांग हैंडीकैप्ड कैटेगरी है तो वहां बहुत कम मेरिट रही है बच्चों। इसके बाद में प्राइवेट कॉलेज जो टॉप के प्राइवेट कॉलेज हैं वो 86 परसेंटाइल पर मिले हैं। आप देखिएगा जैसे बच्चों गुरु नानक कॉलेज है आपके, है ना, जैसे आप देखिएगा लुधियाना का institute of nursing and education technology, Khalsa college Amritsar है, है ना। आप देख सकते हैं अमनदीप कॉलेज है, बाबा फरीद कॉलेज है, है ना। इसी तरह से जियान सागर कॉलेज है, अंबिका कॉलेज है, अशोका इंस्टीट्यूट है, जीनियस इंस्टीट्यूट, आदर्श इंस्टीट्यूट, है ना, यूनिवर्सल इंस्टीट्यूट है आपकी, है ना। ये देख सकते हैं आप लोग। तो कुछ कॉलेजेस है बच्चों जिनका कट ऑफ काफ़ी ऊपर रहता है प्राइवेट होकर के भी, क्योंकि जो प्राइवेट कॉलेज अच्छे हैं, जिनके पास में आईएनसी की मान्यता होती है, जिनके खुद के हॉस्पिटल होते हैं, तो सीधी सी बात है उनका कट ऑफ ऊपर जाता है बच्चों, है ना। तो ये तो सेकंड राउंड की मैं बात कर रहा था कि बहुत कम नंबर पर भी प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुए हैं, है ना, बिल्कुल। आप देखिएगा बच्चों, ये सीट मैट्रिक्स भी मैं आपको दिखा दूं, ये अपने प्राइवेट कॉलेज है पंजाब के बच्चों, है ना। ये प्राइवेट कॉलेज है, देखो पटियाला है, संगरूर है, पठानकोट है, अमृतसर है, मोहाली है, है ना, बदाली है, इसके बाद में जालंधर है, ठीक है, और इसके अलावा मोगा है, ठीक है बच्चों, इसके अलावा नंदपुर है, ठीक है। ये सारे प्राइवेट कॉलेज हैं और इसकी पूरी की पूरी लिस्ट आपको Vijay Education app और विजय एजुकेशन के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो। यह है अपना गवर्नमेंट कॉलेज बच्चों, गवर्नमेंट कॉलेज भी आप देख लीजिएगा, ये गवर्नमेंट कॉलेज है, government college Amritsar, government college Patiala, university college of nursing Faridkot, state institute of nursing and paramedical science VPO Badal, district Muktsar. इसके बाद में ION university regional centre Goindwal Sahib. इसके अलावा दोस्तों university institute of nursing opposite Sacred Heart convent school Jalalabad district Fazilka. मेरे दोस्तों ये आपके जो हैं गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है भाई साहब, है ना, और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है गवर्नमेंट कॉलेज मिलना, छोटी चीज तो है नहीं, है ना। तो बच्चों आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू हो चुकी है थर्ड राउंड की।
अब भी कोई बच्चा अगर फर्स्ट राउंड में पीछे रह गया है, सेकंड राउंड में पीछे रह गया है, तो आप थर्ड राउंड में ट्राई करिए, है ना, बिल्कुल। और बच्चों मैं इस पे और वीडियो लेके आ जाऊंगा, ठीक है ना। 5 अक्टूबर को COUNSELLING START हो रही है, है ना, तो मैं 5 अक्टूबर को, 6 अक्टूबर को और वीडियोस डाल दूंगा जिसमें मैं आपको बेस्ट से बेस्ट चॉइस फिलिंग बता दूंगा, क्लियर है। और कोई भी ऐसा पंजाब का स्टूडेंट जो PUNJAB BSC NURSING entrance exam PPMET की तैयारी करने चाहते हैं, कोई भी कैंडिडेट 2024 के लिए पंजाब एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो आप Vijay Education के साथ जुड़िए। Vijay Education app पर हम ब्रह्मास्त्र बैच के द्वारा ऑनलाइन प्रिपरेशन करवा रहे हैं। आप ब्रह्मास्त्र बैच में जुड़िए, बहुत खूब मेहनत करिए और आगे बढ़िए। मैं बस यही शुभकामना आपको देना चाहता हूं। ज्यादा जानकारी के लिए टीम विजय को आप कॉल कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊं कि इस बार पंजाब के अंदर चाहे फरीदकोट हो, पटियाला हो, अमृतसर हो, है ना, तो संगरूर हो, या मेरे दोस्तों अगर मैं बात करूं कि हमारी जो बाबा फरीद यूनिवर्सिटी का COLLEGE है, ठीक है, इनके अंदर इस बार बहुत ही बड़ी संख्या में जो अपने Vijay Education से जुड़े हुए बच्चे थे, जिन्होंने Vijay Education के ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन किया था, उनको इस बार COLLEGE अलॉट हुए हैं। मैं उन बच्चों को बधाई दूंगा। और अगर कोई ऐसा बच्चा जिन्होंने केवल Vijay Education के थ्रू COUNSELLING करवाई है ना, जिन्होंने Vijay Education की केवल यूट्यूब पे क्लासें देखी थी, मैं उन बच्चों को भी बधाई देना चाहता हूं। तमाम वो विद्यार्थी जो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट विजय परिवार से जुड़े हुए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, उन सभी को मैं बेस्ट ऑफ लक कहना चाहूँगा। आप खूब आगे बढ़ें, खूब पढ़ें और इसी तरह से पंजाब का नाम रोशन करें, अपने माता-पिता का नाम रोशन करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you.